शिव बाबा याद है ना? शिव बाबा याद की यात्रा से ही बन सकता है बहुत हैं जो बाब को याद ही नहीं करते और न कोई को आप समान बनाते इतनी गफलत नहीं करनी चाहिए अच्छे-च्छे महारती बच्चों पर भी ग्रहेचारी बैठती है तो जट गुसा आ जाता है फिर बाब को समाचार भी नहीं भेजते ऐसी आत्माओं को बाब का खजाना देने अर्थात मुरली भेजने से फाइदा ही क्या लास्ट में बाबा ने कहा इस कलियुग में तो अंग-अंग क्रिमनल है सबसे जास्ती क्रिमनल हैं आखें भाई-भाई समझो फिर भी क्रिमनल आई छूटती नहीं अपना काम करती रहती है लेकिन बाब कहते हैं मैं तुम्हारी सद्गती जरूर करूंगा नहीं चाहेंगे तो भी नाक से पकड़ कर ले जाऊंगा परंतु जो यहां पाप कर मेरी निंदा कराते वह देरी से ही आएंगे अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मीठे बच्चे बाप समान अपकारियों पर भी उपकार करना सीखो निंदक को भी अपना मित्र बनाओ प्रश्न बाप की कौन सी द्रिस्टी पक्की है तुम बच्चों को कौन सी पक्की करने है उत्तर बाप की द्रिस्टी पक्की है कि जो भी आत्माई है सब मेरे बच्चे है इसलिए बच्चे बच्चे कहते रहते हैं तुम कभी भी किसी को बच्चे बच्चे नहीं कह सकते हो तुम्हीं यह द्रिस्टी पक्की करनी है कि यह आत्मा हमारा भाई है भाई को देखो, भाई से बात करो, इससे रूहानी प्यार रहेगा, क्रिमनल ख्यालात खत्म हो जाएंगे, निंदा करने वाला भी मित्र बन जाएगा ओम शान्ती, रूहानी बाप बैट समझाते हैं, रूहानी बाप का नाम क्या है, जरूर कहेंगे शिव, वह सब का रूहानी बाप है, उनको ही भगवान कहा जाता है, तुम बच्चों में भी नंबरवार पुरुशार्थनुसार समझते हैं, यह जो आकाश्वानी कहते हैं, अ इस मुख को आकाश तत्व कहा जाता है, आकाश के तत्व से वानी तो सब मनोश्यों के निकलती है, जो भी सब आत्माई हैं, अपने बाप को भूल गई हैं, अनेक प्रकार के गायन करते रहते हैं, जानते कुछ भी नहीं, गायन भी यहां करते हैं, सुख में तो कोई भी ब आपको याद नहीं करते, सभी कामनाएं वहां पूरी हो जाती हैं, यहां तो कामनाएं बहुत रहती हैं, बरसात नहीं होती तो यग्य रचते हैं, ऐसे नहीं कि सदैव यग्य करने से बरसात पड़ती है, नहीं कहां फैमन पड़ता है, भल यग्य करते हैं, परंतु यग्य कर बातों को अभी तुम समझते हो और क्या जाने बाप खुद बैट समझाते हैं। मनुष्य बाप की महिमा भी करते हैं और गाली भी देते हैं। वंडर है बाबा की गलानी कब से शुरू हुई? जब से रावन राज्ये शुरू हुआ है। मुख्य गलानी की है जो इश्वर को सरव्यापी कहा है। इसी से ही गिर पड़े हैं। गायन है निंदा हमारी जो करे मित्र हमारा सो। अब सबसे जास्ती गलानी किसने की है? तुम बच्चोंने। अब फिर मित्र भी तुम बनते हो। यूं तो गलानी सारी दुनिया करती है। उनमें भी नंबर वन तुम हो। फिर तुम ही मित्र बनते हो। सबसे नस्दीक वाले मित्र हैं बच्चे। बेहद का बाप कहते हैं हमारी निंदा तुम बच्चोंने की है। अब कारी भी तुम बच्चे बनते हो। ड्रामा कैसा बना हुआ है। यह है विचार सागर मन्थन करने की बाते। विचार सागर मन्थन का कितना अर्थ निकलता है कोई समझ न सके। बाप कहते हैं कि तुम बच्चे पढ़कर उपकार करते हो गायन भी है यदा यदा ही धर्मस्य भारत की बात है खेल देखो कैसा है शिव ज्यन्ती अथ्वा शिवरात्री भी मनाते हैं वास्तों में अवतार है एक अवतार को भी ठिकर भीतर में कह दिया है बाप उलहना देते हैं गीता पाठी शलोक पढ़ते हैं परंतु कहते हैं हमको पता नहीं तुम ही प्यारे ते प्यारे बच्चे हो कोई से भी बात करेंगे तो बच्चे-बच्चे ही कहते रहेंगे बाप की तो वह द्रिस्टी पक्की हो गई है सब आत्माई हमारे बच्चे हैं, तुम्हारे मेंसे एक भी नहीं होगा, जिसके मुख से बच्चा अक्षर निकले, यह तो जानते हैं, कोई किस मर्तबे वाला है, क्या है, सब आत्माई हैं, यह भी ड्रामा बना हुआ है, इसलिए कुछ भी गम खुशी नहीं होती, सब हमारे बच्चे हैं, कोई ने महतर का शरीर धारन किया है, कोई ने फलाने का शरीर धारन किया है, बच्चे बच्चे कहने की आदत पड़ गई है, बाबा की नजर में सब आत्माई हैं, उनमें भी गरीब बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि ड्रामा नुसार उन्होंने बहुत अब फिर मेरे पास आ गए हैं सिर्फ यह लक्ष्मी नारैन है जिनकी कभी गलानी नहीं की जाती श्रीक्रेशन की भी बहुत गलानी की है वंडर है ना श्रीक्रेशन ही बड़ा बना तो उसकी गलानी नहीं है यह ज्यान कितना अठपटा है एसी गुहिये बातें कोई समझ धोड़ी ही सकते हैं इसमें चाहिए सोने का बरतन वह याद की यात्रा से ही बन सकता है यहां बैठे भी यथार्थ याद धोड़ी ही करते हैं यह नहीं समझते कि हम छोटी यात्मा है याद भी बुद्धी से करना है यह बुद्धी में आता नहीं है छोटी सी आत्मा वह हमारा बाप भी है टीचर भी है यह बुद्धी में आना भी असंभव हो जाता है बाबा बाबा तो कहते हैं दुख में सिमर्ण सब करते हैं भगवानु आज है न दुख में सब याद करते हैं सुख में करे ना कोई, दरकार ही नहीं याद करने की, यहां तो इतने दुख आफतें आदी आती हैं, याद करते हैं, हे भगवान, रहम करो, कृपा करो, अब भी बच्चे बनते हैं, तो भी लिखते हैं, कृपा करो, शक्ती दो, रहम करो, बाबा लिखते हैं, शक्ती आप ही योगबल से लो अपने उपर कृपा रहम आप ही करो अपने को आप ही राजतिलक दो युक्ति बताता हूं कैसे दे सकते हो टीचर पढ़ने की युक्ति बताते हैं स्टुडेंट का काम है पढ़ना डारेक्शन पर चलना टीचर कोई गुरू थोड़ी ही है जो कृपा आशिरवाद करे जो अच्छे बच्चे होंगे वह दोडेंगे हर एक स्वतंत्र है जितना दोडी लगानी है वह लगाए याद की यात्रा ही दोडी है एक-एक आत्मा इंडिपेंडेंट है भाई बेहन का भी नाता छुडा दिया भाई भाई समझो फिर भी क्रिमनल आई छूटती नहीं है वह अपना काम करती रहती है इस समय मनुश्यों के अंग सब क्रिमनल है किसको लात मारी घुसा मारा तो क्रिमनल अंग हुआ न अंग-अंग क्रिमनल है वहाँ कोई भी अंग क्रिमनल नहीं होगा यहाँ अंग-अंग से क्रिमनल काम करते रहते हैं सबसे जास्ती क्रिमनल अंग कौन सा है आँखे विकार की आश पूरी नहीं हुई तो फिर हाथ चलाने लग पड़ते पहले-पहले है आँखे तब सूर्दास की भी कहानी है शुबाबा तो कोई श्यास्तर पढ़ा हुआ नहीं है यह रत पढ़ा हुआ है शुबाबा को तो ज्यान का सागर कहा जाता है यह तुम समझते हो के शुबाबा कोई पुस्तक नहीं उठाता मैं तो नौलेजफूल हूँ बीज रूप हूँ यह सुरिष्टी रूपी जाड है उसका रचाईता है बाब बीज बाबा समझाते हैं मेरा निवास्थान मूलवतन में है अभी मैं इस शरीर में विराजमान हूँ और कोई कहना सके कि मैं इस मनोश्य सुरिष्टी का बीज रूप हूँ मैं परमपिता परमात्मा हूँ कोई कहे नहीं सकेगा सेंसिबल कोई अच्छा हो उनको कोई कहे इश्वर सरव्यापी है तो जट पूछेगा क्या तुम भी इश्वर हो क्या तुम अल्ला साई हो हो नहीं सकता परन्तु इस समय कोई सेंसिबल नहीं है अल्ला का भी पता नहीं खुद ही कहते हैं अल्ला हूँ वह भी इंगलिश में कहते हैं ओमनी प्रेजेंट आर्थ समझे तो कभी नहीं कहें बच्चे अब जानते हैं शिव बाबा की जयनती शिव जयनती अच्छिरिती समझाते हो, जगते ही नहीं, अज्ञान अंधेरे में सोय पड़े है न, भक्ती करते, सीड़ी नीचे उतरते जाते हैं, बाप कहते हैं, मैं आकर सबकी सद्गती करता हूं, स्वर्ग और नर्क का राज, तुम बच्चों को बाप समझाते हैं, अखबारें जो त सद्गती हम जरूर करेंगे, जितनी चाहिए उतनी गाली दो, इश्वर की गलानी करते हैं, हमारी की तो क्या हुआ, तुम्हारी सद्गती हम जरूर करेंगे, नहीं चाहेंगे, तो भी नाक से पकड़ कर ले जाएंगे, डरने की तो बात नहीं, जो कुछ करते हैं, कल्प प पहले भी हुआ था, यह बच्चे भूल जाते हैं, बाप कहते हैं, बेहद के बच्चे सब हमारी गलानी करते हैं, सबसे प्यारे मित्र बच्चे ही लगते हैं, बच्चे तो फूल होते हैं, बच्चों को मा बाप चुम्मन करते हैं, माथे पर चड़ाते हैं, उनकी सेवा करते हैं बाबा भी तुम बच्चों की सेवा करते हैं अभी तुमको यह knowledge मिली हुई है जो तुम साथ ले जाते हो जो नहीं लेते उनका भी drama में part है वही part बजाएंगे हिसाब किताब जुक्तू कर घर चले जाते हैं स्वर्ग तो देखना सके सब थोड़ी ही स्वर्ग देखेंगे यह drama बना हुआ है पाप खूब करते हैं आएंगे भी देरी से तमो प्रधान बहुत देरी से आएंगे यह राज भी बहुत अच्छा समझने का है अच्छे-च्छे माहरती बच्चों पर भी ग्रहचारी बैठती है तो जट गुस्सा आ जाता है फिर चिठी भी नहीं लिखते हैं बाबा भी कहते हैं कि उनकी मुरली बंद कर दो ऐसे को बाप का खजाना देने से फाइदा ही क्या फिर कोई की आँख खुले तो कहेंगे भूल हुई कोई तो परवाह नहीं करते इतनी गफलत नहीं करनी जाहिए ऐसे बहुत डेर हैं बाप को याद भी नहीं करते हैं कोई को आप समान भी नहीं बनाते हैं नहीं तो बाबा को लिखना जाहिए बाबा हम हर दम आपको याद करते हैं कई तो फिर ऐसे हैं जो सब का नाम लिख देते हैं, फलाने को याद देना, यह याद सच्ची थोड़ी ही है, जूट चल न सके, अंदर दिल खाती रहेगी, बच्चों को पॉइंट तो अच्छी-च्छी समझाते रहते हैं, दिन प्रति दिन बाबा गुहिये बातें समझाते रहते हैं, दुख के पाहाड गिरने वाल सत्यूग में दुख का नाम नहीं, अभी है रावन राज्य, मैसूर का राजा भी रावन आदी बनाकर दशेरा बहुत मनाते हैं, राम को भगवान कहते हैं, राम की सीता चोरी हुई, अब वह तो सर्व शक्तिमान ठहरा, उसकी चोरी कैसे हो सकती, यह सब है अंदश्रधा, इस समय हर एक में पांच विकारों की गंदगी है, फिर भगवान को सर्व व्यापी कहना, यह बहुत बड़ा जूट है, तब तो बाप कहते हैं, यदा यदा ही, मैं आकर सचखंड, सच्चा धर्म स्थापन करता हूं, सचखंड सत्युक को, जूट खंड कल्युक को कहा जात है, अभी बाप जूट खंड को सच खंड बनाते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिकलधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया धारणा के लिए मुख्य सार पहला पॉइंट इस गुहिये वह अठपटे ज्यान को समझने के लिए बुद्धी को याद की यात्रा से सोने का बरतन बनाना है याद की रेस करनी है दूसरा बाप के डिरेक् वाशिरवाद करनी है अपने को राजदिलक देना है निंदक को अपना मित्र समझ उनकी भी सदगती करनी है आज का वरदान उपर से अवतरित हो अवतार बन सेवा करने वाले साक्षात कार मूर्त भव उपर से अवतरित हो अवतार बन सेवा करने वाले साक्षात कार मूर्त भाबा ने कहा, जैसे बाप सेवा के लिए वतन से नीचे आते हैं, ऐसे हम भी सेवा के प्रती वतन से आये हैं। आप हो, जो सब को मुक्तिधाम में साथ ले जाएंगे। जब अवतार समझ कर सेवा करेंगे, तब सक्षात कार मूर्त बनेंगे, और अनेकों की इच्छाएं पुर्ण होंगी। जो आत्माएं बाप दादा की सिर्ताज बनने वाली हैं, वह कौन सी गलती स्वपन में भी नहीं करेंगे। सिर्ताज बनने वाली आत्माओं की यह खास बात जानने के लिए सुनते हैं आज का विशेश ग्यानमोती। स्वार बनने वाली हैं, जो और बनने वाली हैं, वह कौन सी गलती। झाल